हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप पुल बैक को TRADE कर सकते हैं। और यहाँ पे जो आपको पुल बैक को TRADE करना, वो पुल बैक आपका किस तरफ देखने को मिल रहा है, वो पुल बैक आपका देखने को मिल रहा है अप साइड की तरफ। और इससे पहले भी हमने बताया था आपको कि पुल बैक के ऊपर कैसे TRADE कर सकते हैं, पुल बैक को कैसे TRADE कर सकते हैं। जो लास्ट वीडियो में हमने इसके ऊपर डिस्कस किया था, वहां पे जो पुल बैक हमें देखने को मिल रहा था, वो पुल बैक यहाँ पे हमें डाउन साइड की तरफ देखने को मिल रहा था। यानी लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि डाउन साइड की तरफ जो पुल बैक आता है उसके बेसिस पे आप कैसे TRADE कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि जो पुल बैक आपका UPSIDE की तरफ आता है उसको आप यहाँ पे कैसे TRADE कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए ये जो लेवल है ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है इस पार्टिकुलर रीजन में, और प्राइस इसको टच करके नीचे आ रहा है और इसके बाद क्या हुआ, इसको ब्रेक करके ऊपर निकला। यानी यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल आपका ब्रेक हो गया और जैसे ही रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हुआ ये क्या बन गया, सपोर्ट लेवल बन गया है। और उसके बाद प्राइस ऊपर गया और वापस से नीचे आया और सपोर्ट लेवल को टच किया, और सपोर्ट लेवल को टच करने के बाद जो अपसाइड मूव दिखाता है इसी को हम लोग पुल बैक बोलते हैं। यानी पुल बैक होता क्या, उसका आइडिया आपको मिल गया। यानी रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला और सपोर्ट लेवल बना दिया इस पार्टिकुलर लेवल को। उसके बाद इस पार्टिकुलर लेवल को टच करने के बाद जो अपसाइड मूव दिखाया उसी को हम लोग बोलते हैं पुल बैक। और ये पुल बैक आपका अपसाइड की तरफ देखने को मिल रहा है। तो इस पुल बैक को हम कैसे TRADE कर सकते हैं, यहाँ पे हमें कहाँ पे एंट्री लेना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस होगा, कहाँ पे टारगेट प्राइस होगा, वो सब मैं आपको चार्ट पे ले जाके पूरी तरीके से एक्सप्लेन करता हूँ। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसको समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम रिलायंस इंडस्ट्री के डेली चार्ट पे आ रहे हैं। अब यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके सारे के मन में डाउट रहता है, तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं, daily chart, one hour chart, two hour, thirty minute, fifteen minute. मैं आपको different example different time frame में बताने जा रहा हूँ। सारा कुछ मैं आपको सेम स्ट्रेटजी अप्लाई करना है, बस आपको जो पैटर्न मैंने बताया वो पैटर्न यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना। वो पैटर्न क्या है, सबसे पहले ये लेवल है, ये लेवल आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। प्राइस नीचे से ऊपर आया, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया। जैसे ही रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हुआ ये किस में कन्वर्ट हो गया, ये आपका सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। यानी अब यहाँ से जो आपको ग्रीन लाइन दिख रहा है ये आपका सपोर्ट लाइन है। अब प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला और फिर नीचे आया और फिर इस सपोर्ट लाइन को टच किया और फिर यहाँ से ये आपका अपसाइड की तरफ पुल बैक दिखाया। तो ये नहीं, यहाँ पे हमें पुल बैक फाइंड करना अपसाइड की तरफ, ऐसे ही सारा पैटर्न फाइंड होना चाहिए। यानी ये आपका रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके सपोर्ट लेवल बना देगा, फिर नीचे आएगा, फिर सपोर्ट लेवल को टच करेगा और यहाँ से अपसाइड की तरफ निकलेगा। यानी इस तरह का पैटर्न आपको आइडेंटिफाई करना। जैसे इस तरह का पैटर्न आपको मिल जाए तो इसके बेसिस पे आप आसानी से TRADE कर सकते हैं। यानी ये जो पुल बैक दिखा रहा है इसके बेसिस पे आसानी से आप TRADE कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमने इसको क्लियरली आइडेंटिफाई कर लिया रिलायंस इंडस्ट्री के डेली चार्ट में। अब इसके बेसिस पे हम अपना stop loss, target price, entry point कहाँ पे रखेंगे। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे स्टॉप लॉस की बात करें तो इस पैटर्न का जो भी लोएस्ट पॉइंट बनता है ये हमारा क्या काम करेगा, ये हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे हम एंट्री किस पर्टिकुलर लेवल पे लेंगे। अब देखिए जो भी कैंडल सबसे पहले सपोर्ट लाइन को टच किया उस कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करते यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, यानी ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे हमें एंट्री किस तरफ लेना है, एंट्री बाई साइड की तरफ लेना है। तो stop loss entry point clear हो गया। टारगेट प्राइस आप प्रीवियस स्विंग हाई को टारगेट प्राइस के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका स्विंग हाई है, तो पहला टारगेट प्राइस ये हो जाएगा। उसके बाद आप चाहो तो दूसरा स्विंग हाई जो इससे ऊपर होगा प्रीवियस चार्ट को देख के ले सकते हैं, नहीं तो इसके बाद आप चाहो तो अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल करके आगे कंटिन्यू कर सकते हो और प्राइस आपका अच्छा खासा ऊपर गया। यहाँ पे अगर हम बात करें तो लगभग आपका 2600 ही ले लेते हैं, इससे नीचे एंट्री लिए थे लेकिन इस पार्टिकुलर लेवल पे ही ले लेते हैं, यहाँ पे हमने एंट्री लिया था। इसके बाद जो हम प्रॉफिट बुक करें लगभग आपका 2700 करीब यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करें, यानी लगभग आपका 100 पॉइंट करीब अपसाइड मूव दिखाया। और यहाँ से प्राइस आपका ऑल the way कहाँ तक गया, लगभग आपका 2850 के लेवल तक गया, यानी इस पार्टिकुलर लेवल से लगभग प्राइस आपका 250 पॉइंट ऊपर गया, यानी 10% का ओवरऑल अपसाइड मूव दिखाया। और उसमें से अगर आप 5% का भी प्रॉफिट निकाल लेते हैं तो वो बहुत बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे काउंट होगा। तो यहाँ पे हम डेली चार्ट ले रहे हैं, इसलिए इसको आप किस में कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर सकते हैं, चाहे ऑप्शंस हो फ्यूचर्स हो, वहाँ पे आप इसको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर डिलीवरी में चाहो तो वहाँ पे भी आप इसको ले सकते हो। तो पहला एग्जाम्पल हो गया। अब यहाँ पे हमें एंट्री क्या लेना समझ में आ गया। यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल पे आते हैं, देख सकते हैं दूसरा एग्जाम्पल है टीसीएस का, जहाँ पे हम इसके 2 आवर के चार्ट को ले रहे हैं, यानी यहाँ पे हम आपको डिफरेंट टाइम फ्रेम में बता रहे हैं। बस टाइम फ्रेम कुछ भी हो, हमें पैटर्न एक ही आइडेंटिफाई करना, ये वाला पैटर्न हमें आइडेंटिफाई करना। जैसे ये पैटर्न आइडेंटिफाई होगा इसके बेसिस पे हम ट्रेड लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये हुआ, इसका लोएस्ट पॉइंट एसएल हो गया, पहला कैंडल कौन टच किया, यही कैंडल टच किया, यानी ये हमारा एंट्री पॉइंट हो जाएगा। और यहाँ पे हम बाई करेंगे। पहला स्विंग हाई कौन सा बना, ये ये लेवल हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट वन। टारगेट वन को इसने आसानी से हिट किया, यानी यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं वो लगभग आपका 3620 करीब यहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं, और ये ऑल the way आपका गया है 3850 के करीब, यानी ये भी आपका लगभग 200 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा है। और यहाँ पे भी हमें 5% से ज़्यादा का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है, सिर्फ कुछ दिनों की बात करें तो। तो यहाँ पे मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। और यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, ये पैटर्न आपको आइडेंटिफाई करना। उसके बाद यहाँ पे देखिए जहाँ से पुल बैक स्टार्ट हुआ उसका लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। जो कैंडल पहले सपोर्ट लेवल को टच किया है उसके हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा एंट्री, और प्रीवियस स्विंग हाई को हम एज अ टारगेट के रूप में काउंट करेंगे। तो यहाँ पे हम और भी एग्जाम्पल लेते हैं। अब तीसरा एग्जाम्पल हम ले रहे हैं आईसीआईसीआई बैंक के आवरली चार्ट पे। देखिए हम डेली चार्ट पे आ गए, 2 आवर चार्ट पे आ गए, 1 आवर चार्ट, फिर 30 मिनट, फिर 15 मिनट के डिफरेंट एग्जाम्पल को देखेंगे ताकि आपको डिफरेंट टाइम फ्रेम में डिफरेंट सिचुएशन में सेम चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। यहाँ पे भी हम कौन से पैटर्न को आइडेंटिफाई करेंगे, इसी पैटर्न को हमें आइडेंटिफाई करना और ये सिंपल सा पैटर्न है, आप चार्ट पे भी देख के आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे भी देखिए, ये आपका रेजिस्टेंस लेवल है, इसको ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला है, फिर यहाँ पे सपोर्ट लेवल के पास आया, फिर यहाँ से ये पुल बैक दिखाया। पुल बैक किस तरफ है, अपसाइड की तरफ है। तो ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। पहला कैंडल लगभग यही टच किया है, यानी ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट जहाँ पे हम बाई करेंगे। टारगेट प्राइस, पहला टारगेट प्राइस ये होगा। दूसरा टारगेट प्राइस की बात करें तो इससे जस्ट ऊपर ये हमारा दूसरा टारगेट प्राइस होगा। दोनों को इसने आसानी से हिट किया है। तो यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं लगभग आपको 695 के लेवल पे एंट्री ले रहे हैं और प्रॉफिट बुकिंग जो हम कर रहे हैं लगभग आपका 720 के लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, यानी लगभग आपका 25 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से हमें मिलता हुआ दिखा। यानी लगभग मुझे यहाँ पे 4 से 5% का प्रॉफिट आसानी से मिल गया है। तो देख सकते हैं आपको 4 से 5% का प्रॉफिट कितनी आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है सिर्फ कुछ दिनों, 2-3 दिनों के अंदर ही। बस काफ़ी सिंपल सा काम है। तो यहाँ पे हम अगले एग्जाम्पल पे आते हैं और वो एग्जाम्पल है आपका विप्रो का। और यहाँ पे देख सकते हैं हम 30 मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए इससे पहले क्या हो रहा है, ये लेवल आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस, सपोर्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। अब यहाँ पे क्या था, सपोर्ट लेवल था, इसको ब्रेक किया है, फिर वापस से ये क्या बन गया, रेजिस्टेंस लेवल बन गया। यानी हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल चाहिए था, ये रेजिस्टेंस लेवल बन गया। अब प्राइस नीचे से ऊपर गया, रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया। अब रेजिस्टेंस किसमें कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। फिर प्राइस आपका ऊपर से नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को टच किया और यहाँ से अपसाइड की तरफ आपका पुल बैक दिखा। यानी जो पैटर्न हमें चाहिए था वो पैटर्न यहाँ पे हमें आसानी से मिलता हुआ दिखा। तो यहाँ पे इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है, लोएस्ट पॉइंट आपका सपोर्ट लाइन से ऊपर है, तो सपोर्ट लाइन से थोड़ा सा नीचे हम यहाँ पे एज ए स्टॉप लॉस रखेंगे। उसके बाद पहला कैंडल लगभग ये टच किया, तो इस पार्टिकुलर प्राइस पे हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा और ये कंजेशन जोन भी है। उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर गया, पहला स्विंग हाई ये है, तो ये हमारा टारगेट वन बन जाएगा। दूसरा स्विंग हाई ये है, यानी टारगेट टू को इसने टच नहीं किया, तो यहीं पे हम अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो देख सकते हैं डिफरेंट टाइम फ्रेम में सारा कुछ ये सटीक बैठ रहा है। अगर हमारे इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा तो फिर हम क्या करेंगे, इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे। यानी ये अगर सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके ज़्यादा नीचे आ गया तो फिर हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे, ट्रेड एग्जीक्यूट करना छोड़ देंगे। इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट करना चाहिए एनी how कोई भी टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे हम दूसरा टाइम फ्रेम पे आते हैं और दूसरा एग्जांपल लेते हैं। अब यहाँ पे हम एसबीआई का एग्जांपल ले रहे हैं और यहाँ पे हम 15 मिनट का टाइम फ्रेम वाला ले रहे हैं। इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो या फिर बीटीएसटी ट्रेडिंग भी कर सकते हो। अब यहाँ पे भी हमें सेम पैटर्न आइडेंटिफाई करना है। अब यहाँ पे देखिए ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, नीचे से आया रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, अभी आपका सपोर्ट बन गया और वापस से ये सपोर्ट लेवल को टच किया। अब देखिए कुछ कुछ कैंडल इसके नीचे गया लेकिन क्लोजिंग बेसिस पे इसको ब्रेक नहीं किया। हमें वेट करना है कि क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक होना चाहिए। अगर लगातार दो कैंडल इसके नीचे फॉर्म हो गया तो ये पैटर्न समझ लीजिए ब्रेक हो गया, इसके बेसिस पे हमें ट्रेड नहीं करना। और यहाँ पे वैसा नहीं हुआ, मैं क्लियर करके दिखा देता हूँ। तो देखिए इसका जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर यहाँ पे हम अपसाइड मूव के लिए जाएंगे।
और अपसाइड मूव के लिए जाएंगे, वो ये लेवल ब्रेक होने के बाद यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। उसके बाद प्राइस आपका सेम डे इसी लेवल के आसपास ट्रेड किया, यानी जहाँ पे हमने एंट्री लिया उसी के आसपास ही आपका ट्रेड करता रहा। और उसके बाद अगले नेक्स्ट डे यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन ये आपका अपसाइड मूव दिखाया और पहला स्विंग हाई को इसने हिट किया, यानी पहला टारगेट प्राइस को इसने हिट किया। तो अगर आप यहाँ पे इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेड करेंगे तो हो सकता है सेम डे आपको प्रॉफिट ना मिले, लेकिन नेक्स्ट डे ये आपको प्रॉफिट देता हुआ दिखा, यानी यहाँ पे हमें श्योर शॉट प्रॉफिट मिल रहा है। बस आपको कुछ नहीं करना, ये जो पैटर्न है इसको आइडेंटिफाई करना, यानी पुल बैक हमें जो अपसाइड की तरफ देखने को मिल रहा है उसको आइडेंटिफाई करना। और लास्ट वीडियो हमारा देख सकते हैं जिसमें हमने एक्सप्लेन किया कि पुल बैक अगर डाउन साइड की तरफ आएगा तो उसको आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस पे आप ट्रेड करके आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, सिंपल तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया। उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।